Hello everyone, welcome back to my channel tea weds coffee. और आज मैं बना रही हूँ ना भंडारे जैसा बिल्कुल सूजी का हलवा। तो क्या सीक्रेट होता है आखिर भंडारे वाले का जो वो इतना टेस्टी हलवा बनाते हैं सूजी का। तो आज मैं ना उसी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो अभी कन्या पूजन भी आने वाला है और सूजी का हलवा सब बनाते हैं। तो आप भी इस तरह से अगर बनाओगे ना तो बहुत टेस्टी बनेगा आपका हलवा भी। और वो क्या डालते हैं एक इंग्रेडिएंट जिससे हलवा इतना ज़्यादा टेस्टी बन जाता है वो भी मैं बताऊँगी, ठीक है आगे। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ घी। तो घी जो भी एक कटोरी पहले आप बिल्कुल नाप कर लोगे ना हर चीज़, तो बहुत ही अच्छा हलवा बनकर तैयार होगा। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप घी लिया है और मैंने एक कढ़ाई ले लिया है, उसमें मैं घी गर्म करने के लिए डाल दूँगी। तो घी बिल्कुल धुआं धुआं तक हो जाए उतना तक गर्म नहीं करना है, ठीक है। उसमें मैंने डाल दिया वन टेबल स्पून बेसन। तो बेसन को थोड़ी देर के लिए कम से कम एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इसमें इसी तरह से चला चला कर भून लेंगे, ताकि बेसन का जो भी लम्स वगैरह है ना, गुठली, वो बिल्कुल मेल्ट हो जाए घी में। और एक से डेढ़ मिनट तक के लिए हम पहले बेसन को भून लेंगे। तो इंग्रेडिएंट्स जो है ना सीक्रेट वाला, वो यही है, बेसन ही है, जो कि वीडियो के स्टार्ट में ही रिवील हो गया है। बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। और साथ में मैंने डाला है आधा कप सूजी। तो वन फोर्थ कप घी, आधा कप सूजी हमें लेना है। बिल्कुल इसी नाप से आप लोग कोई भी कटोरी ले लो या कुछ ले लो, उससे नाप कर आप बिल्कुल बनाओ, बहुत टेस्टी हलवा बनकर तैयार होगा, ठीक है। तो मैंने लिया था एक चम्मच बेसन और है ये सूजी। तो लो फ्लेम पे ही ना हम इसे भूनते रहेंगे, लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो सूजी जो है नीचे से जलने लग जाती है। और हमें इसे ना लो फ्लेम पे कम से कम सात से आठ मिनट तक मैंने भूना है आराम से, बिल्कुल ब्राउन होने तक, ठीक है। इधर जो मैंने क्या किया ना, एक छोटा सा पैन में मैंने डाल दिया थोड़ा सा घी और ड्राई फ्रूट्स, जो आपको पसंद हो। मैं बादाम और किशमिश डाल रही हूँ, हल्का सा भून कर डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा हलवा में। बस किशमिश डालते ही हमें गैस के फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसे एक दूसरे बर्तन में हम निकाल लेंगे। इधर जो है हलवा थोड़ा भून चुका है, मतलब सूजी देख सकते हो कलर चेंज हो चुका है। थोड़ा सा मैं और भूनूंगी, थोड़ा सा डार्क कलर में और लाऊंगी। तो सूजी जब अच्छे से भुनोगे ना, साथ में एक चम्मच बेसन भी डालकर, तो बहुत अच्छा, बेसन से जो क्या होता है ना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सूजी के हलवा में ना एक रिचनेस आती है, बहुत टेस्टी लगता है खाने में। और इसी से ना सूजी का हलवा बहुत टेस्टी बनता है। तो सूजी को मैंने भून लिया था अच्छे से सात आठ मिनट तक ब्राउन होने तक। अब मैंने डाल दिया, अभी मैंने डाला एक कप पानी, आधा कप चीनी, आगे मैं आधा कप पानी और डालूंगी। टोटल आधे कप में सूजी में मैंने डेढ़ कप पानी का यूज करूँगी मैं, ठीक है। आधा कप मैंने चीनी डाल दिया, चीनी घुल जाए फिर मैंने डाला यहाँ पे इलायची पाउडर, साथ ही साथ मैं डाल रही हूँ एक चुटकी है ये केसर।
और लो फ्लेम पे सूजी को हम पकने देंगे तो सूजी हमारी अच्छे से पक जाएगी और ये हलवा बहुत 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 टेस्टी बनकर तैयार होता है। आप इस तरह से एक बार सूजी का हलवा ज़रूर बनाना, ठीक है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ड्राई फ्रूट्स जो हमने थोड़ा सा भून लिया था घी में। वैसे सूजी का हलवा बनाना बहुत इजी है, लेकिन अगर आपको बहुत टेस्टी मतलब थोड़ा ज़्यादा टेस्टी और परफेक्ट मीठा ये सब चाहिए तो बिल्कुल जितना जितना मैंने लिया है ना सूजी, चीनी, घी वगैरह, बिल्कुल उसी नाप से आप भी लोगे ना तो आपका भी हलवा बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगा। और मैंने जो एक चम्मच बेसन जो यूज किया है वो तो ज़रूर यूज करना, बहुत अच्छा हलवा बनकर तैयार होता है, बहुत टेस्टी। अच्छा, पानी डालकर भी ना लो फ्लेम पे ही हलवे को चलाते रहना और सूजी का हलवा बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बस हाँ उसे चलाते रहो कंटिन्यू, नहीं तो नीचे से जलने लग जाती है। और बस इसी तरह से ना हलवा आपका बनकर तैयार हो जाएगा। और इसे आप कन्या पूजन में या वैसे ही जब मन खाने का हो आप इसे खा सकते हैं बनाकर। बहुत टेस्टी भंडारे जैसा बिल्कुल हलवा बनकर ये तैयार हो जाता है। तो हलवा जो है बनकर तैयार हो गया है और काशू भी अब सोकर उठी थी आगे मेरे पास बैठने।
काशू काशू क्या है? मम्मा। मम्मा है?
<laughs> ये मेरे लिए बहुत सरप्राइज़ था। कासू मेरे tea weds coffee का लोगो पहचान गई, पता नहीं कैसे, शायद वो वीडियो में उसने देखा होगा कभी। <laughs> वो देखकर बार बार बोलती थी मम्मा मम्मा। <laughs> तो ये हलवा देखो कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो घी और सूजी वगैरह परफेक्ट यूज करोगे तो हलवा का कंसिस्टेंसी इसी तरह से रहेगा, बिल्कुल ड्राई ड्राई जैसा नहीं बनेगा और खाने में तो बहुत बहुत टेस्टी होता ही है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। तो आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल को अगर सब्सक्राइब कर लिया है तो थैंक यू सो मच, अगर नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। और हाँ, फेसबुक पे भी अगर आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हो तो फेसबुक पे भी है मेरा पेज tea weds coffee, आप वहाँ भी जाकर फॉलो कर सकते हो। तो फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। I hope you like the video. Thank you so much for watching. Have a nice day.